Hello everybody, welcome to ashish singh lectures. I am Madiha Khan, your friend who is here to help you with your English language. तो आज की क्लास में हम क्या पढ़ेंगे? आज की क्लास में हम जानेंगे कि नोट्स कैसे बनाते हैं। तो बेसिकली आज की क्लास का टॉपिक क्या है? नोट मेकिंग। अब बोलोगे मैम नोट मेकिंग क्या होता है? तो भाई नोट मेकिंग एक ऐसा टूल है, एक ऐसी स्किल है जो अगर तुम्हें आ गई ना तो तुम कोई भी चीज़ अच्छे से उसको फिर याद कर सकते हो बाद में, उसे बिल्कुल छोटा बनाकर, और उससे तुम्हें जो है चीज़ें आराम से याद रह सकती है। वो कैसे होता है वो मैं तुम्हें सिखाऊंगी, आ जाओ स्टार्ट करते हैं। तो पहले जान लो नोट मेकिंग होता क्या है। तो a note is a brief record of information और आइडियाज, है ना। नोट क्या होता है? एक छोटा सा बट पूरी इंफॉर्मेशन होती है उसमें, छोटा होता है लेकिन पूरी इंफॉर्मेशन होती है उसमें, है ना। और it is useful as an aid to memory to remember the important points, है ना। ये क्या करता है? एड मतलब हेल्प करना, हमारी मेमोरी को हेल्प करता है कि हम जो है चीज़ें याद रख सकें, जो पॉइंट्स है उसमें उनके बेसिस पे हमें बाकी सारी इंफॉर्मेशन याद रहे। To prepare for an exam, to be used in a discussion, to be used in a debate or a lecture or a speech delivery. देखो हर जगह काम आता है नोट मेकिंग। अभी तुम्हारे एग्जाम्स आने वाले हैं, उसके पॉइंट ऑफ व्यू से भी बहुत इंपॉर्टेंट है, इसलिए ही करा रही हूँ मैं ये वाली चीज़ कि नोट मेकिंग से तुम्हें बहुत सारे फायदे होंगे, है ना। उसके अलावा चाहे तुम कभी डिबेट कंपटीशन में हो, कोई स्पीच याद करनी है, कोई लेक्चर्स याद करने हो, उसके लिए भी नोट मेकिंग जो है हर चीज़ में काम आता है। पता ही है ना, नोट्स बनाते हो तुम, तो वही वाली चीज़ है। क्लियर हो गया इतना? अब आगे आ जाओ। We need to remember the following features while making notes. अब देखो नोट्स के कुछ फीचर्स हैं, कुछ कैरेक्टरिस्टिक्स हैं, वो तुम्हें ध्यान में होने चाहिए, फिर उस हिसाब से ही तुम नोट्स बनाओगे, ठीक है। जैसे नोट शुड बी ब्रीफ, है ना, छोटे होने चाहिए। Note should be written in third person, ठीक है, थर्ड पर्सन नैरेटिव में होने चाहिए। Only important details should be included in notes, ठीक है। जो इंफॉर्मेशन इंपॉर्टेंट है, हाँ भाई ये चीज़ इंपॉर्टेंट है, इससे हमें आगे की चीज़ याद रह लेगी, या ये वाले पॉइंट से हम बाकी की डिटेल्स हमें याद रह लेंगी, वही पॉइंट्स उसमें आने चाहिए। नो इलस्ट्रेशंस, लॉन्ग एक्सप्लेनेशंस और diagrams should be included in the notes. Notes में कुछ भी कोई चार्ट नहीं, कोई डायग्राम नहीं, कुछ नहीं होता है, ठीक है। No full sentences, only phrases और words to be used. Full sentences भी यूज में नहीं किए जाते, बस फ्रेजेस होते हैं छोटे छोटे या वर्ड्स यूज किए जाते हैं जिनके बेसिस पे आपको बाकी डिटेल्स अपने आप याद आ जाए। इस तरीके से ये हेल्प करते हैं। ये क्लियर हो गई चीज, देख लो एक बार।
चलो आगे चले। अब देखो एक फॉर्मेट है, नोट्स का भी एक फॉर्मेट है, नोट मेकिंग का भी एक फॉर्मेट है, वो देखो। तुम्हारा सबसे पहले चीज आनी चाहिए ऊपर टाइटल, है ना, टाइटल हेडिंग। टाइटल में क्या होना चाहिए तुम्हारा, ब्लॉक लेटर्स होना चाहिए, मतलब कैपिटल होना चाहिए, ए बी सी डी, मतलब इस तरीके से तुम्हें लिखना है, कैपिटल में लिखना है। उसके अलावा should tell us what the main idea of the passage, मतलब ये जो पूरा पैसेज है, जो भी तुम्हें दिया हुआ होगा पैसेज, वो जो है उसका जो मेन आइडिया है, जो उसकी थीम है, वो तुम्हें अपने टाइटल से पता चल जानी चाहिए। ऐसा तुम्हारा टाइटल होना चाहिए। और कैसे लिखना है इसको, कैपिटल लेटर्स में, ब्लॉक लेटर्स में लिखना है। क्लियर हो गया। अब नेक्स्ट चीज आती है मेन हेडिंग। मेन हेडिंग देखो मैंने यहाँ अंडरलाइन क्यों कर रखी है, क्योंकि तुम्हें इसे अंडरलाइन करना है, है ना, मेन हेडिंग। और इसको तुम रिप्रेजेंट कैसे करते हो, वन टू थ्री। देखो जैसे यहाँ पे मेन हेडिंग फर्स्ट है तो वन, सेकंड है तो टू से मैंने ऐसे तुम मेंशन करोगे इसको और साथ में अंडरलाइन रखोगे, ठीक है। अब मेन हेडिंग की भी और हेडिंग हो सकती है अंदर, जिसको हम क्या बोलते हैं, सब हेडिंग, है ना। मेन हेडिंग के अंदर भी और हेडिंग हो सकती है, उसको तुम क्या बोलोगे, सब हेडिंग। अब सब हेडिंग देखो तुम्हारी अल्फाबेट से मेंशन की जाती है, रिप्रेजेंट की जाती है, मतलब जैसे ए या बी, है ना, और ज्यादा है इससे आगे सी डी, ऐसे करके मेंशन करोगे तुम, क्लियर। उसके बाद तुम्हारा लास्ट में आता है sub sub heading. Sub sub heading होता है, अगर सब हेडिंग के अंदर भी तुम्हारे कोई ऐसे हेडिंग वाले पॉइंट्स हैं, है ना, तब तुम यूज करते हो। वो कैसे आते हैं, वो तुम ऐसे रोमन नंबर्स में करते हो, रिप्रेजेंट वन। इससे क्या होता है, सब तुम अलग अलग डिस्टिंग्विश कर सकते हो, हाँ भाई कौन सी मेन हेडिंग है, कौन सी सब हेडिंग है और कौन सी सब सब हेडिंग है। इस तरीके से तुम क्या कर सकते हो, मेंशन कर सकते हो। ऑब्वियसली तुम अगर तुम नोट्स बना रहे हो तुम बार बार ये थोड़ी लिखोगे मेन हेडिंग ये है, सब हेडिंग ये है, सब सब हेडिंग ये है, नहीं। तुमने क्या किया, वन डाल के सपोज करो टाइटल है पॉल्यूशन, टाइटल डाल दिया पॉल्यूशन। अब तुमने फर्स्ट पॉइंट में डाल दिया कॉजेज, है ना, तो वो हो गई तुम्हारी मेन हेडिंग। अब उसमें जो है तुम्हारे सब सब हेडिंग आ गई कि भाई तुमने कॉजेज में कौन कौन से कॉजेज बता दिए, वाटर पॉल्यूशन बता दिया, एयर पॉल्यूशन बता दिया, तो वो तुम्हारे सब हेडिंग के पॉइंट्स आ गए। तो तुमने क्या किया, कॉजेज को लिखा वन डाल के, है ना। अब कॉजेज में तुमने क्या डाला, ए डाल दिया वाटर पॉल्यूशन। अब उसके दो नीचे सब हेडिंग्स में पॉइंट्स डाल दिए, वाटर पॉल्यूशन किस किस वजह से हुआ, तो वो तुम इस नंबर के अकॉर्डिंग डालोगे। फिर आ जाओ, फिर तुमने लिया भाई एयर पॉल्यूशन, तो तुमने सेकंड में डाला एयर पॉल्यूशन, अंडरलाइन कर दिया। अब उसमें तुम्हारी सब हेडिंग आ गई नीचे कुछ भी, तो तुम उसको ए से डिनोट करोगे, उसके नीचे और कोई सब हेडिंग है तो बी से डिनोट कर दिए। अब देखो यहाँ पे क्या हुआ, पहले सब हेडिंग के अंदर ही सब सब हेडिंग आएगी, तो ऐसा नहीं करना कि ए और बी दोनों एक साथ डाल दी फिर उसकी सब हेडिंग्स डाल रहे हो, नहीं, पहले अपने ए जो सब हेडिंग है उसके अंदर की सब हेडिंग वाले सब सब हेडिंग वाले काम कर लो, वो कंप्लीट हो जाए, फिर तुम बी वाले पे आओगे और फिर उसके अंदर जो सब सब हेडिंग्स है वो डालोगे। समझ आ गया किस तरीके से एक अपना फॉर्मेट होता है नोट्स बनाने का, देख लो।
सही है, चलें आगे। अब देखो एब्रीविएशंस यूज करनी है तुम्हें। एब्रीविएशंस क्या होती हैं? एब्रीविएशंस होती हैं कोई बड़े वर्ड का छोटा फॉर्म, है ना, कोई बड़े वर्ड का छोटा फॉर्म। जैसे मैंने तुम्हें एग्जांपल दे दी, प्रोफेसर को तुम प्रॉफ लिख सकते हो, इंजीनियर को ई आर लिख सकते हो, मिस्टर को हम एम आर लिखते हैं, है ना। ये डॉट लगाने जरूरी है भाई, उससे पता चलेगा कि एब्रीविएशन यूज किए तुमने। फिर फॉर एग्जाम्पल को हम ई जी लिख सकते हैं ना, लिखते ही हैं ई जी। और प्लीज टर्न ओवर को पी टी ओ लिखते हैं हम हमारा जब एग्जाम में लिखते हैं ना। फिर सुपरिटेंडेंट को हम एस यू पी डी टी से मेंशन कर सकते हैं, रिप्रेजेंट कर सकते हैं। साइंस को हम एस सी से करते हैं। United States of America U S A हो जाता है। असिस्टेंट को हम ए डबल एस टी लिख सकते हैं। कंपनी को C O, road R D, general post office को जी पी ओ, और अमेरिकन डॉलर को डॉलर से मेंशन करते हैं। पॉजिटिव पॉजिटिव, नेगेटिव हो तो माइनस और वी ई नेगेटिव। और एंड को एम्प्रेजेंट लिखते हैं, एटसेट्रा को ई टी सी लिखते हैं, इंफॉर्मेशन को इन्फो, गवर्नमेंट को जी ओ वी टी, है ना। और डॉट लगाते हैं आगे सबके, फुल स्टॉप लगाते हैं आगे सबके। तो ये क्या हुई, एब्रीविएशंस होती हैं। जब आप नोट्स बनाते हो ना, तो नोट्स आपके कैसे होने चाहिए, छोटे होने चाहिए, ऐसे होने चाहिए कि आपको समझ आ जाए, आप उनसे पढ़ पाओ, आपके लिए वो हेल्पफुल साबित हो। अब तुम उसमें इतना बड़ा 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 लिखोगे तो तुम्हारे लिए हेल्पफुल होने से रहे वो। तो तुमने क्या किया, एब्रीविएशंस बनाई, है ना। देखो ये तो चलो बनी बनाई है, कुछ तुम अपने हिसाब से भी कर सकते हो, बट फिर तुम्हें नीचे मैं भी दिखाऊंगी कहाँ मेंशन करते हैं। जब भी हम एब्रीविएशन यूज करते हैं तो वो हम मेंशन जरूर करते हैं ना। तो लेकिन इससे क्या हुआ, तुम्हारा काम छोटा हो गया, तुम्हें याद करने में आसानी हो गई, तुम्हें लिखने में आसानी हो गई, है ना। इस तरीके के लिए हम क्या करते हैं, एब्रीविएशंस यूज करते हैं। क्लियर हो गया? आ जाओ नेक्स्ट देख लो एक बार और। Notes are useful for studies in school board examinations. देखो तुम्हारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट है नोट मेकिंग। अगर तुमने स्किल सीख ली ना, और देखो english में तुम कहते हो ना कि मैम याद नहीं होता, तो तुम इस तरीके से याद कर सकते हो। नोट्स बना लो, उसके पॉइंट्स बना लो छोटे छोटे, उनको याद कर लो। देखो उसके अलावा तुम जो है अपनी रीडिंग करो, आधा घंटा निकालो भले से, आधा घंटा कोई भी बुक उठा के english की रीड करना शुरू करो बच्चों। अभी भी कह रही हूँ, रोज आधा घंटा रीड करना शुरू करो। रीडिंग से ही english में फ्लुएंसी आएगी और तुम्हारा जो पेपर है ना वो भी तुम अच्छे से कर पाओगे, जल्दी जल्दी जितना पढ़ोगे, है ना। अनसीन पैसेजेस में क्या होता है, रीडिंग बहुत ज़रूरी है, है ना। तो रीड करना शुरू करो, वरना बहुत टाइम खा जाएगा तुम्हारा ये वाली चीज़। तो रीड करना शुरू करो, है ना। अब आ जाओ यहाँ पे कि भाई some of the steps to be followed while making notes are as follow. अब देखो कुछ कुछ नोट्स हैं। अब सपोज करो तुम्हें एक पैसेज दे दिया एग्जाम में, है ना। एग्जाम में तुम्हें एक पैसेज आ गया कि भाई क्या करना है तुम्हें, ये पैसेज है पूरा, ये पैराग्राफ है, इसको पढ़ो और इसके ऊपर नोट्स बनाने और एब्रीविएशंस यूज करनी है। इस तरीके से क्वेश्चन आता है अगर आता है तो, है ना। तो तुमने क्या किया, पहले read the passage carefully. Reading तब करोगे ना जब रीडिंग करना स्टार्ट करोगे, है ना। तो अभी भी कह रही हूँ स्टार्ट करो, आधे घंटे के लिए करो। कोई भी तुम्हारी मनपसंद बुक लो, नॉवेल लो, जो पढ़ना है पढ़ो, उसको रीड करो, उसमें जो वर्ड्स हैं जो नहीं आ रहे उनको डिक्शनरी में देखो, बहुत हेल्पफुल है ये चीज़ तुम्हारे लिए। फिर try to understand the theme and subject of the passage. फिर उस पूरे को पढ़ के तुम क्या करो, ये ध्यान में रखो, ये सोचो कि भाई हाँ इसमें मेन चीज़ क्या है, किस सब्जेक्ट क्या है, किस चीज़ पर ये पैसेज आधारित है, वो चीज़ निकालो उसमें से। फिर try to find the answer to questions as what is this passage about, है ना, कि भाई फिर ये क्वेश्चन करो खुद से कि ये पैसेज जो है किस बारे में है, तो तुम्हें उसकी पूरी थीम मालूम चल जाएगी। Identify main ideas and important supporting details. जब उसमें से तुम मेन आइडियाज निकाल लोगे, इंपॉर्टेंट डिटेल्स निकाल लोगे, तो उनके बेसिस पे तुम्हारी मेन हेडिंग, सब हेडिंग और सब सब हेडिंग बनती है। Give heading and sub heading and sub point. Sub point तुम्हारे वही सब सब हेडिंग होते हैं, है ना। तो तुमने क्या किया भाई, एक मेन हेडिंग दे दी, अब उसके अंदर तुम्हें है कि भाई दो पॉइंट्स है मेरे पास, तो पॉल्यूशन है, पॉल्यूशन पे दो पॉइंट्स है मेरे पास, वाटर भी है और एयर भी है। तो एक सब हेडिंग में तुमने क्या दे दिया, वाटर, और एक सब हेडिंग में तुमने क्या दे दिया, एयर। लेकिन जब तक तुम वाटर के सब हेडिंग के सब पॉइंट्स या सब सब पॉइंट्स नहीं लिख लेते तब तक तुम इस पर नहीं जाओगे, है ना। पहले वाटर को पूरा करो। भाई तुमने बता दिया हाँ भाई हमारा मेन हेडिंग पॉल्यूशन है, पॉल्यूशन में आने के बाद हमारे सब हेडिंग में मैंने पहले डाल दिया वाटर पॉल्यूशन। अब उसकी सब पॉइंट्स क्या होंगे कि भाई वाटर पॉल्यूशन कैसे कॉज हो रहे हैं, वो सब काम करने के बाद फिर तुम दूसरी मेन हेडिंग पे आओगे और इस तरीके से तुम बाकी का काम करोगे। क्लियर? यूज प्रॉपर फॉर्मेट, जो फॉर्मेट है उसी में काम करना, वरना बहुत हौच-पौच हो जाएगा कि भाई ए से तो मेन हेडिंग होती है, अंडरलाइन तो मेन हेडिंग होती है, इसने सब हेडिंग कर दी। नहीं, ध्यान रखना उस चीज़ का, है ना। फिर use abbreviation wherever possible, जहां पॉसिबल हो, जहां लगे तुम्हें ये वर्ड बड़ा है, एब्रीविएशन डाल दो, डाल सकते हो, जो ऑलरेडी बनी हुई है वो भी डाल सकते हो, जो तुमने बनाई है, बट रिकॉग्नाइजेबल होनी चाहिए। ऐसा ना हो कि कुछ और ही तुम्हारी मर्जी से तुमने एब्रीविएशन बना दी और उसका मतलब कुछ और ही निकल रहा है। नहीं, ऐसी होनी चाहिए कि जो तुम्हारा पेपर चेक कर रहा है ना बंदा, उसको एटलीस्ट ये पता चल जाए कि हाँ भाई इसने यहाँ से ही कनेक्ट की है, तो ऐसी लिखना। क्लियर हो गया तुम्हें? ये कुछ पॉइंट्स हैं जब तुम, जो तुम्हें ध्यान रखने हैं नोट मेकिंग के टाइम।
अब देखो यहाँ पे एक एग्जाम्पल है, एक पैसेज है, तुम्हें पैसेज दिया हुआ है, इसके बेसिस पे हम क्या करेंगे, आगे नोट्स बनाएंगे। तो पहले पैसेज देखो, read the following passage carefully and make notes using suitable abbreviation. Suitable abbreviation इसमें यूज कर सकते हो तुम, है ना। अब देखो, Located at the NASA Research Center in Iowa is a 5,000 gallon weight of water tank, and inside the tank is an underwater treadmill designed by Dava Newman, है ना। अब यहाँ पे क्या बात हो रही है कि भाई नासा रिसर्च सेंटर है लोवा में, वहां पे क्या है, 5000 गैलन वेट का वाटर टैंक है, है ना। गैलन पता है ना, यूनिट होती है वाटर की, है ना। फिर and inside the tank is an underwater treadmill designed by Dava Newman and aerospace E R. देखो यहाँ पे इन्होंने क्या किया, एब्रीविएशन डाल रखी है। For 4 years, Newman observed scuba divers as they simulated walking on the moon and on Mars on a underwater movement belt. अब यहाँ पे क्या बोला कि भाई 5000 गैलन वाटर का एक टैंक है और उसके अंदर क्या कर रखा है, एक ट्रेडमिल बिल्ड कर रखा है। ट्रेडमिल पता है ना, जिस पर रनिंग होती है एक्सरसाइज के टाइम, वो जिस जो कैसा मतलब बता रही है कि वो एक्सपीरियंस ऐसा दे रही है कि जब अगर हम चांद पे जाएं उस वक्त कैसा एक्सपीरियंस रहेगा उस तरीके का। She wanted to discover how the gravity of the moon and of Mars would affect human movement. वो क्या जानना चाहते हैं इस एक्सपेरिमेंट से कि भाई अगर ये वाली चीज मून पे या मार्स पे हो तो क्या अफेक्ट पड़ रहा है वहां की ग्रेविटी से हमारे मूवमेंट पे, है ना। To do this, Newman attached weights to the dra-, divers and then lowered them into the tank and onto the treadmill. अब क्या किया उन्होंने, ग्रेविटी क्या करती है, ग्रेविटी क्या करती है, एक तरीके से हमें खींचती है ना अपने पास, एक तरीके से क्या कर रही है वो हम पे वेट बना रही है जिसकी वजह से हम खड़े हैं यहाँ पर मजबूती से। तो वो ये चीज एक्सपीरियंस करने के लिए उन्होंने क्या किया, उन्होंने जो डाइवर्स थे, डाइवर्स जो गोताखोर होते हैं, उनको क्या किया, वेट्स डाल दिए उनके पैरों में। वेट्स डालना मतलब हैवी कर दिए उनके पैर, जिससे क्या फीलिंग आए, ग्रेविटी वाली फीलिंग आए, है ना। Newman concluded that walking on Mars will probably be easier than walking to the, on the moon. और इन्होंने जब ये दोनों एक्सपेरिमेंट किए तो इससे क्या मतलब इन्हें पता चला कि भाई कौन सा ज़्यादा इजी है, मार्स पे वॉक करना ज़्यादा इजी है मून के मुकाबले। फिर the moon has less gravity than Mars does, so at lunar gravity the diver struggle to keep their balance and walked awkwardly. ठीक है, मून पे जो है कम ग्रेविटी, ऑब्वियसली कम ग्रेविटी होगी तो चलना मुश्किल होगा, है ना। मार्स पे ज़्यादा है gravity. But on Martian gravity, the divers had greater traction and stability and could easily adjust to a pace of 1.5 mph, है ना। देखो एब्रीविएशन है ये भी। As Newman gradually increased the speed of the treadmill, the divers took long graceful strides until they comfortably settled into an e-, even quick.
pace, quicker pace, ये भी एब्रीविएशन है। Newman also noted that Martian gravity the divers needed less oxygen, और जब मार्शियन मार्शल ग्रेविटी के टाइम पे ऑक्सीजन भी जो है कम यूज में आ रही थी। इस तरीके से तुम्हारा एक पैसेज जो तुमने रीड कर लिया। अब इसके बेसिस पे नोट्स कैसे बनाओगे वो देखो। अब देखो तुम्हें ये पता चलेगा कि भाई पूरे एक्सपेरिमेंट में क्या हुआ। न्यूमैन जो थी उन्होंने क्या कर रखा था, एक्सपेरिमेंट कर रखा था किस पे, मून और मार्स की ग्रेविटी पे, है ना। हमने पूरे इसमें क्या देखा, पूरा जो भी अभी हमने पैसेज पढ़ा उसमें पूरी चीज में हमने क्या चीज नोट की कि भाई मून और मार्स की बात हो रही है, और मून और मार्स की बात क्यों हो रही है, उनकी ग्रेविटी की वजह से। तो तुमने टाइटल क्या रख दिया, हमने टाइटल रख दिया Newman's experiment of gravity on moon and Mars. Clear. अब देखो टाइटल आने के बाद क्या आता है, टाइटल आने के बाद आती है मेन हेडिंग। अब मेन हेडिंग दे दी न्यूमैन ऑब्जर्व स्कूबा डाइवर्स, है ना। अब देखो पहले क्या हुआ था, सब सब फर्स्ट फर्स्ट चीज में क्या हुआ था, सिर्फ स्कूबा डाइवर्स थे और वो क्या कर रहे थे, ट्रेडमिल पे चल रहे थे, अभी कोई ग्रेविटी ग्रेविटी की बात नहीं आई थी, ठीक है। अब उन्होंने क्या किया, स्कूबा डाइवर्स को ऑब्जर्व किया, तो क्या किया उनको ऑब्जर्व, तो स्कूबा डाइवर्स का सिमुलेशन ऑब्जर्व किया और effect of gravity on human movement. देखो दोबारा आओ, यहाँ से समझो, ठीक है। यहाँ पे पहले देखो क्या हुआ, इस पूरे में तो तुम्हें समझ आ गया एक्सपेरिमेंट था, है ना। फिर उन्होंने क्या किया, ये रहा new Newman observe scuba divers, divers अब किस लिए, एक तो स्टिमुलेटेड वॉकिंग के लिए, है ना, और दूसरा gravity of the moon Mars would affect human movement. Clear हो गई चीज। ये हो गई तुम्हारी मेन हेडिंग, ये हो गई तुम्हारी सब हेडिंग। अब देखो उसमें जो हमने स्टिमुले-, स्टिमुलेट, स्टिमुलेटेड वॉक वाली जो चीज देखी, उसके आगे कुछ नहीं निकला, उसमें हमने और कुछ नहीं पढ़ा सिमुलेशन वाली चीज में, तो हमने क्या किया, उसको एक पॉइंट वहीं छोड़ दिया। बट अगर हम सेकंड सब हेडिंग की बात करें जो थी gravity of the moon and Mars would affect human movement, तो इसमें क्या था, और भी चीजें हुई थी, है ना। इसमें भाई पता चला था ना हमें कि भाई मून पे क्या रहा और मार्स पे क्या रहा, यही करा था। एक बार मून का देखा था, एक बार मार्स का देखा था कि भाई इसमें क्या डिफरेंस है। तो हमारे सब पॉइंट क्या आ गए थे, मून और मार्स, ये हो गए तुम्हारे सब पॉइंट। समझ आया काम कैसे किया उन्होंने। देखो अब अगर मैं सिर्फ इस चीज की बात करूँ तो तुम्हें ध्यान में आ जाएगा क्या क्या हुआ। भाई न्यूमैन का एक्सपेरिमेंट था, पहली हेडिंग में उन्होंने क्या किया, ऑब्जर्व किया स्कूबा डाइवर्स को। स्कूबा डाइवर्स का क्या क्या ऑब्जर्वेशन किया उन्होंने, अब वो आएंगे तुम्हारे सब पॉइंट में। स्कूबा डाइवर्स सिमुलेशन, सिमुलेशन में कोई खास चीज आगे थी नहीं, इसलिए वहां सब पॉइंट्स की जरूरत नहीं थी, ठीक है। अब दूसरा वाला हमारा सब हेडिंग आती है, ये दोनों क्या है तुम्हारी सब हेडिंग।
अब दूसरी वाली में क्या था भाई, effect of gravity on human movement, है ना, कि भाई जो ग्रेविटी है वो क्या इफेक्ट डाल रही है हमारे मूवमेंट पे। तो कहाँ कहाँ इसमें दो चीजें देखी हमने, एक मून की देखी और एक मार्स की देखी। इसलिए सब पॉइंट में हमने क्या डाला कि भाई मून पे ग्रेविटी से क्या अफेक्ट आ रहा था और मार्स से क्या इफेक्ट आ रहा था। समझ आ गया। अब भाई आगे और क्या बात हुई थी, अब आगे देखो बात हुई थी वेट, है ना, ये वाली चीज की बात हुई थी अटैच वेट्स की। तो ये हो गई हमारी नेक्स्ट मेन हेडिंग, यहाँ लिखती हूँ मैं एम एच, है ना, ये हो गई तुम्हारी मेन हेडिंग। अब इसमें क्या क्या काम किया था वो देखो, वेट्स अटैच टू डाइवर्स, है ना। अब इसमें देखो आगे पॉइंट्स थे, इसमें पॉइंट्स क्या थे, divers lowered into tank and on to the treadmill, है ना, क्या हुआ था, और नीचे चले गए थे। दूसरा क्या हुआ था, डाइवर्स वॉक्ड विद वेट्स, है ना, वेट्स से फिर वॉक किया उन्होंने, उसमें क्या चीज आई। तीसरा क्या हुआ, experience the gravity during walk, है ना, और उस वक्त में ग्रेविटी का सबसे ज्यादा हमें पता चला था कि भाई किसमें कब ग्रेविटी ज्यादा यूज आ रही है, कब कम यूज आ रही है। तो इस तरीके से तुमने काम किया। अब आ जाओ नेक्स्ट, तीसरी क्या थी, न्यूमैन कंक्लूजन। अब इस सारे एक्सपेरिमेंट से उन्होंने क्या कंक्लूजन निकाला, तो कंक्लूजन में क्या था भाई, मून हैज लेस ग्रेविटी। तो मून लेस ग्रेविटी क्यों है, अब उसका सब पॉइंट क्या था कि भाई divers struggle to keep balance at moon, है ना, उन, वो क्या कर पाए थे, मूवमेंट नहीं कर पा रहे थे, बैलेंस नहीं बना पा रहे थे, क्योंकि ग्रेविटी लेस थी, ग्रेविटी कम होगी तो हम अपने पैर ढंग से जमा नहीं पाएँगे। तो ये तो हो गई मून की बात। अब अगर हम मार्शियन ग्रेविटी की बात करें तो divers could walk with stability, है ना, divers took longer strides and settled into quicker pace और डाइवर्स नीडेड लेस। तो मार्शियन ग्रेविटी में दो चीजें हो रही थी, मार्शियन ग्रेविटी के सब पॉइंट्स क्या क्या आ जाएँगे कि उसमें क्या क्या चीजें हुई। तो मार्शियन ग्रेविटी में पहली चीज तो ये कि भाई अच्छे से चल पा रहे थे और दूसरा ऑक्सीजन भी कम यूज में आ रही। इस तरीके से तुमने यहाँ पे अपना कंक्लूजन दे दिया। इस तरीके से हम जो है नोट्स बनाते हैं। अब देखो इससे तुम्हें पूरे पैसेज की सारी डिटेल्स मिल गई, है ना, छोटे छोटे पॉइंट्स में तुम्हें इस पूरी पैसेज की डिटेल्स मिल गई। इस तरीके से तुम पॉइंट्स बनाते हो। अब इसमें तुमने एब्रीविएशन देखो क्या क्या यूज करी थी, ई आर होती है इंजीनियर के लिए, क्विकर होती है क्विकर के लिए और एम पी एच होती है माइल्स पर आवर। इस तरीके से तुम्हें एंड में एब्रीविएशन बतानी पड़ेंगी, ये याद रखना, एब्रीविएशंस बतानी पड़ेंगी, चाहे ऑलरेडी बनी बनाई वाली यूज करो, चाहे अपनी बनाई हुई यूज कर रहे हो, बट लास्ट में एब्रीविएशन बताना इज इम्पॉर्टेंट, इसके भी मार्क्स हैं अलग से। समझ आ गया? इस तरीके से एक नोट मेकिंग होता है। आ जाओ नेक्स्ट देखो एक और एग्जाम्पल।
अब देखो, the concept of disposal of plastic waste is becoming outdated with time since disposal can not be a good option in the long run and requires lots of remedial measures to be taken. Hence it is preferable to rescue the plastic, है ना। आप देखो अगर हम बात करें कि भाई प्लास्टिक वेस्ट जो है उसको अगर डिस्पोज ऑफ करते हैं, फेंकते हैं, तो इससे कोई फायदा नहीं हो रहा है ना। क्यों? क्योंकि भाई क्या हो रहा है आगे वो सब जमा करते जा रहे हो तुम, फेंकते जा रहे हो, उसका आगे कुछ हो नहीं रहा है ना। फिर Gasification refers to thermal decomposition of plastic matter under inert atmospheric condition with limited supply of air. अब तुमने बात कर दी कि भाई गैसिफिकेशन क्या होता है। गैसिफिकेशन एक थर्मल डिकम्पोजिशन मतलब थर्मल हीट वाला है ना, जिससे क्या हो रहा है प्लास्टिक मेल्ट हो रहा है सारा, कहाँ पे एक एटमॉस्फेरिक कंडीशन दी हुई है उसके अंडर, ठीक है। तो gasify PVC chlorinated plastic, gasification should be carried out at lower temperature to remove chlorine, subsequently the temperature must be raised, है ना। अब क्या है, अगर तुम्हें पीवीसी जो है पॉलीविनाइल है और क्या है क्लोरिनेटेड प्लास्टिक है, इसको अगर तुम्हें गैसीफाई करना है तो तुम्हें क्या करना पड़ेगा, लो टेम्परेचर पे पहले उसमें से क्लोरीन रिमूव करना पड़ेगा और फिर उसे मेल्ट करने के लिए टेम्परेचर हाई करना पड़ेगा। However, there are problems in controlling the combustion temperature and quantity of unburned gases. But ये चीज़ इतनी ईजी नहीं है कि बार बार जो है तुम उसको कर पाओ, सेट कर पाओ। Through recycling is a good option, though recycling is a good option, still it does not offer a complete solution for managing plastic waste. ठीक है, एक तरफ तो हमने गैसिफिकेशन की बात कर दी कि भाई गैसिफिकेशन से ये हो सकता है, बट ये बहुत चैलेंजिंग है कि बार बार जो है सब चीज़ें करो, कंट्रोल कन्वर्ट करो, ये सब करो। तो रिसाइकलिंग अच्छा ऑप्शन है, लेकिन इसमें भी ये है कि भाई चालीस प्रतिशत प्लास्टिक जो है नहीं हो पाता, फिर भी नहीं हो पाता। In India about forty percent of the plastic waste is recycled, yet there are many problem associated with recycling of plastic waste. India में देखो खाली चालीस प्रतिशत प्लास्टिक है जो रिसाइकल हो पाता है, लेकिन इसमें भी प्रॉब्लम्स हैं, है ना। Firstly, recycling can be done twice at the most. After the third, fourth recycling, the plastic is totally unfit for reuse and ultimately ends up in landfilling, है ना। आप देखो प्लास्टिक है, प्लास्टिक की कोई भी चीज़ें तुमने एक बार चलो रिसाइकल कर ली, चलो एक बॉटल ले लिया, पहले इसमें से पानी पी लिया, दूसरी बार उसका पेन स्टैंड बना लिया, उसके बाद क्या करोगे, उसके बाद वो जब खराब हो जाएगा तो तुम इवेंचुअली उसको क्या करोगे, फेंकोगे, जो कहाँ जाएगा, लैंडफिल में इकट्ठा होगा सब, है ना। फिर secondly, sorting the plastic is difficult as well as expensive proposition. Plastics contain a wide range of fillers and additives and often they are associated with metal or glass etcetera. आप देखो प्लास्टिक जो है ना इतना यूज में आता है चीप चीजों में भी और एक्सपेरिमेंट।
एक्सपेंसिव चीज़ों में भी कि भाई अगर तुम्हें कोई एक्सपेंसिव चीज़ है उसमें भी तुम प्लास्टिक यूज़ करो। आजकल देखो कोई महंगी से महंगी चीज़ मंगा लो, आती किसमें है? वो पहले उसमें वो कार्डबोर्ड होगा, पेपर का बॉक्स होगा, उसके ऊपर वो प्लास्टिक रैप्ड ही आती है। तो हर जगह तुम प्लास्टिक यूज़ कर रहे हो तो कैसे रिसाइकल करोगे भाई, बहुत बड़ी प्रॉब्लम है ये। इस तरीके से तुम्हारा जो था, अब तुम्हें देखो एक आइडिया मिल गया है ना। आइडिया क्या मिला कि भाई बात किस पे चल रही है, बात चल रही है डिस्पोजल ऑफ प्लास्टिक वेस्ट पे, है ना, कि भाई या तो गैसिफिकेशन करो या फिर रिसाइकल करो, लेकिन मेन थीम क्या थी इसकी, डिस्पोजल ऑफ प्लास्टिक वेस्ट। तो तुमने टाइटल डाल दिया। अब उसके बाद ये आ गया तुम्हारा कॉन्सेप्ट और ये आ गई तुम्हारी प्रॉब्लम, है ना। तो पहले कॉन्सेप्ट में देखो क्या चीजें थी, दो तरीके से हो सकता है डिस्पोजल, पहला गैसिफिकेशन और दूसरा क्या था, दूसरा रिसाइकलिंग, है ना। तो तुमने क्या किया, ये डाल दी तुम्हारी मेन हेडिंग, मेन हेडिंग के बाद ये आ गई तुम्हारी सब हेडिंग। अब इसमें देखो पॉइंट्स थे, इसमें पॉइंट क्या क्या थे, अगर हमें पीवीसी और क्लोरिनेटेड प्लास्टिक को वो करना है गैसीफाई तो लोअर टेम्परेचर पे करना पड़ेगा, और क्लोरीन रिमूव करना है तो टेम्परेचर बढ़ाना पड़ेगा। गैसिफिकेशन में हमने ये चीज़ पढ़ी है ना, ये इसके हो गए सब पॉइंट, क्या सब सब हेडिंग है ना, ठीक है। अब दूसरा था रिसाइकलिंग। रिसाइकलिंग जो एक गुड ऑप्शन है बट कंप्लीट सॉल्यूशन ऑफर नहीं कर रहा, तुमने ये बात डाल दी। फिर तुमने क्या किया, इससे प्रॉब्लम क्या क्या आ रही है, रिसाइकलिंग करने से प्रॉब्लम्स क्या क्या आ रही है, तो भाई देखो लिमिटेड साइकिल्स है, एक बार दो बार रिसाइकल होगा, तीसरी बार तो फेंकना ही पड़ेगा, इसमें कोई आगे पॉइंट नहीं था। तो हम नेक्स्ट सब हेडिंग में घुस गए। नेक्स्ट सब हेडिंग ने क्या किया, हमें क्या बताया कि भाई डाइवर्सिटी जो है बहुत तरीके की है और इनको जो है सॉर्ट करना बहुत डिफिकल्ट है, क्योंकि हर जगह प्लास्टिक है, कहाँ कहाँ से तुम सॉर्ट करोगे इसे। और तीसरी चीज़ क्या है, एक्सपेंसिव भी है। फिर ये प्रोसीजर एक्सपेंसिव पड़ने लग जाता है भाई, जब इतनी जगह इकट्ठा हो रहा है, देखो चीप चीज़ों में, एक्सपेंसिव चीज़ों में हर जगह प्लास्टिक यूज़ हो रहा है, तो आप कहाँ कहाँ से सॉर्ट करोगे और कितना करोगे, जितना बढ़ता जाएगा उतना एक्सपेंसिव हो रहा है, है ना, इसलिए एक्सपेंसिव है। तो ये इसकी प्रॉब्लम्स आ गई। अब तुमने इसमें एब्रीवेशन कौन कौन सी यूज़ की थी, टी एम पी यूज़ किया था टेम्परेचर के लिए और एस ओ एल एन यूज़ किया था सॉल्यूशन के लिए। तो भाई ये इस तरीके से होता है। और देखो यहाँ पे अंडरलाइन करना मत भूलना, इसीलिए सेकंड वाले में मैंने अंडरलाइन नहीं करा, फर्स्ट वाले में तो मैं भूल गई थी, बट सेकंड वाले में मैंने जान करके नहीं करा, ताकि देखो कितना डिफरेंस आ जाता है एक अंडरलाइन करने से, मेन हेडिंग जो है कितनी अलग लगने लगती है, है ना, इसलिए अंडरलाइन करना मत भूलना। सेकंड चीज़, नंबर से ही करोगे मेन हेडिंग को, टाइटल हमेशा ब्लॉक लेटर्स में लिखोगे, मेन हेडिंग नंबर्स नंबर से रिप्रेजेंट होगी, और क्या है फिर सब हेडिंग जो है लेटर से रिप्रेजेंट करोगे, और अगर उसके अंदर कोई सब सब हेडिंग या सब पॉइंट्स हैं तो उसको क्या करोगे, रोमन वाले जो नंबर्स हैं उनसे करोगे रिप्रेजेंट। बस इतना ही काम है, इस फॉर्मेट में काम करना। जब तक ए वाले सब हेडिंग के सब पॉइंट्स नहीं आ रहे थे, बी वाली में नहीं घुसना है, इतना ध्यान रखना, बाकी कोई दिक्कत नहीं आने वाली है। अपने आराम से अपने हिसाब से तुमने जो थीम में से हेडिंग लगी वो डाल देना और उस पर आगे काम करना है। क्लियर हो गया, समझ आ गया? इस तरीके से नोट्स बनते हैं, ठीक है। अब तुम्हारा होमवर्क है, तुम्हें एक पैसेज दिया है मैंने जिसे तुम्हें रीड करना है, उसके बेसिस पे जो है title, main heading, sub heading, sub points बनाने हैं तुम्हें, और एब्रीविएशन जो भी यूज़ करो उसको नीचे एब्रीविएशंस को मेंशन करना है। ये करके तुम मुझे होमवर्क दोगे अपना। मेरी आईडी अब सबको पता है, ashish sir की आईडी ऑलरेडी सबको पता है, उस पर तुम मुझे टैग करो। क्लियर? तब तक के लिए जो है आज की क्लास हम यहाँ ख़त्म करते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। तो this is Madiha Khan signing off right now. Bye bye, have a nice day.